Hi guys, again welcome back to my YouTube channel artworld. आज की इस वीडियो में मैं अपनी new colour Dom's oil pastel की review देने जा रही हूँ एंड I hope कि ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। एंड प्लस review के साथ मैं suggestion भी दूंगी कि आपको Dom's oil pastel by करना चाहिए या नहीं। एंड प्लस इस कलर को करके भी दिखाऊंगी कि ये कलर का टेक्सचर कैसा है, आखिर स्मूथ है या फिर मीडियम है या फिर ऑयली है। ये वीडियो आपको बहुत ही हेल्पफुल लगेगी,
तो इसलिए बिना स्किप किए हुए।
इस वीडियो को लास्ट तक वॉच करना। एंड अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर देना न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशंस रिसीव करने के लिए। सो गाइज, इसके अंदर एक 1 वाटर कलर पेन मिलता है आपको, स्क्रैपर भी मिलता है एंड इसमें 50 शेड्स है। यहाँ पे आपको 50 शेड्स देखने को मिल रही हैं एंड ये शेड्स बहुत ही ब्यूटीफुल हैं। यहाँ पे एक स्क्रैपर भी है, आपके ऊपर डिपेंड करता है आप इसे यूज़ भी कर सकते हो और नहीं भी। ये वाटर कलर स्केच पेन है और इसको भी आप अपने आर्ट वर्क के क्रिएशन में यूज़ कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, बट ये बहुत ही ब्यूटीफुल है। Dom's sketch max. So guys, अब हम चलते हैं कलर करने की तरफ, जहाँ पे मैं दिखाऊंगी कि ये कलर का टेक्सचर कैसा है। सो यहाँ से मैं कलर चूज़ कर लेती हूँ। आप कोई भी कलर चूज़ कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे डीप ऑरेंज चूज़ कर रही हूँ, lemon yellow and light orange भी चूज़ कर रही हूँ। सो मैंने यहाँ पे 3 कलर चूज़ किया है, lemon yellow, orange and light orange. सबसे पहले मैं डीप ऑरेंज कर रही हूँ यहाँ पे, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही आप भी करिएगा। एंड ये कलर बहुत ही स्मूथ है, आप देख सकते हो जैसे कि यहाँ पे बहुत ही इजीली हो पा रहा है, इस पर कोई भी प्रेशर देने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। अब मैं यहाँ पे लाइट ऑरेंज को मिक्स करूँगी डीप ऑरेंज के साथ। अब मैंने लेमन येलो लिया है और इसको भी मैं मिक्स करूँगी light orange and deep orange के साथ। सो गाइस, आप देख सकते हो इसका टेक्सचर बहुत ही स्मूथ है और ये कलर को करने के लिए मतलब ज़्यादा प्रेशर आपको नहीं देना पड़ेगा, नहीं तो ये कलर ब्लैक भी हो सकता है। सो मैं तो सजेस्ट करूँगी कि आप इस कलर को बाई करें क्योंकि ये कलर से बहुत ही अच्छी अच्छी drawing बनती है एंड मिक्स भी बहुत ही ईजीली हो जाती है बिना प्रेशर दिए। सो गाइज़, मेरी suggestion यही है कि आप इस कलर को बाई करो।
एंड अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना मेरी न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस को रिसीव करने के लिए। और हाँ, अगर आपको एक ऐसी वीडियो चाहिए जिसमें मैं Dom's oil pastel Faber Castell की कंपैरिजन करके बताऊं कि इन दोनों में से बेस्ट ऑयल पेस्टल कौन सा है एंड किसका टेक्सचर अच्छा है और कौन सा बाई करना चाहिए, तो कमेंट्स ज़रूर करना। सो तब तक के लिए bye bye and take care.